नमस्कार विद्यार्थियों, study 29 Academy के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा आठ की hindi की कार्यपुस्तिका का कार्यपत्रक 40 हल करेंगे। तो इस कार्यपत्रक को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और अपना कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। सबसे पहले हम देख लेते हैं दक्षता। हमें इस कार्यपत्रक में कौन सी दक्षता प्राप्त करनी है। संवेदनशील मुद्दों पर अपने अनुभव लिख पाना। इस बच्चों में आपको सीखना है कि कोई संवेदनशील मुद्दा है तो उसके बारे में आप अपने अनुभव है वो किस प्रकार लिखेंगे। इसमें पहला प्रश्न है, दिए गए चित्र को देखकर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर एक चित्र दे रखा है, उसको देखना है ध्यान से और उसके अनुसार प्रश्नों के उत्तर देने हैं। क, दिव्यांग बच्चे भी समान अवसर मिलने पर सामान्य बच्चों की तरह ही कार्य करने में आत्मनिर्भर हो सकते हैं। क्या तुम इस बात से सहमत हो? सोचकर अपने विचार लिखिए। दिव्यांग यानी विकलांग बच्चे, सी डब्ल्यू एस एन विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, अगर उनको थोड़ी सी भी सहायता मिल जाए तो वो दूसरे बच्चों की तरह आत्मनिर्भर हो सकते हैं। तो इसके बारे में आपको अपने विचार लिखने हैं। आपकी सहायता के लिए मैंने यहाँ पर कुछ लाइनें लिखी हैं, हो सकता है वो आपके विचारों से अलग हो, लेकिन आपको लिखना इसी प्रकार होगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा, हाँ, दिव्यांग बच्चे भी कुछ उपकरणों की सहायता से समान अवसर मिलने पर सामान्य बच्चों की तरह ही कार्य करने में आत्मनिर्भर हो सकते हैं। जैसे किसी बच्चे को अगर दिखता नहीं है तो उसको जो भी वस्तुएं या जो भी चीज़ें दी जाती है वो ब्रेल लिपि लिखी हुई दी जाए तो बच्चा आसानी से पढ़ के और हर बात को समझ जाएगा अगर उसको ब्रेल लिपि सिखा दी जाए। इसके अलावा किसी बच्चे के अगर पैरों से चला नहीं जा रहा है तो उसको व्हील चेयर दी जाए ताकि उसे आने जाने में सुविधा हो सके और वो दूसरे बच्चों की तरह काम कर सके। इसी प्रकार बहुत सारे उपकरण होते हैं जिनकी सहायता से इन बच्चों को अपने काम करने में आत्मनिर्भर बनाया जा सकता है। अब है ख, चित्र में देखकर सोचिए कि ये बच्चे आपस में क्या बात कर रहे हैं, इनकी बातचीत को संवाद के रूप में लिखिए। तो यहाँ पर मैं अंदाजा लगा रहा हूँ कि ये बच्चे हैं वो कोई खेल खेल रहे हैं जिसमें पॉइंट लिखने का कोई खेल होगा। तो इसको हम उत्तर में लिखने का प्रयास करते हैं। चित्र को देखकर हम अनुमान लगा सकते हैं कि ये बच्चे आपस में कोई खेल खेल रहे हैं और इसको हम संवाद के रूप में लिखेंगे, यानी बातचीत के रूप में लिखना है। तो छात्र एक, राजा कौन? तो राजा रानी चोर सिपाही वाला जो गेम होता है जो बच्चे अब बैठ के और खेलते हैं जिसमें अंकों की सहायता से हार जीत होती है। तो छात्र एक कहता है राजा कौन? तो छात्र दो कहता है राजा मैं। तो छात्र एक वापस जवाब देता है राजा को 400 अंक मिले, राजा राजा रानी कौन? तो फिर जो राजा के अंक आते हैं वो छात्र रानी का अनुमान लगाता है, रानी छात्रा तीन, वो अनुमान लगाता है कि छात्रा नंबर तीन है वो रानी है। तो इसी तरह ये जो संवाद है वो आगे बढ़ता रहेगा। इस प्रकार इस वीडियो में हमने कार्यपत्रक 40 को हल किया। अगले वीडियो में हम अगला कार्यपत्रक हल करेंगे।
वीडियो अगर उपयोगी लगा हो तो इसको Like करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।